मैं बोल रहु हूँ न देख ले काबा फिजिक्स में काबा सब का फायदा सब कर भी का सब्सक्राइब कर दो इस इस जी जह है कोई किसी पीजिट बाप अ कि ठिक बाव कि कबा अधिक्स में काबा एक चीज और जान सुन ना एक इंपोर्टन चीज बताता हूं जैसे कहा है कि मैंने एसाइमेंट जो बनाया है उस एसाइमेंट में 50 परसंट सवाल मैंने वो इंक्लूड किया है अभी पहला समिंट बना दो इसाम दूंगा मैं एन लेम का एनने नम का दो एसाइमेंट होंगा 50% एसाइमेंट में कोस्टन वो मैंने रखे हैं जो आपने मुझे इंस्टाग्राम स्टोरी पे टैग करके बोला था कि ये बता दो बहुत सारे बच्चों ने एकदम फालतू सवाल पूचा कुछ बच्चों ने अच्छा सवाल पूचा जैसे मान लो कि बहुत सारे बच्चे हैं है तो मेरे दिमाएंग में एक आइडिया है में कि यृर असाइमेंट बाइ यूर्सेल्f इस्क्री माय कना मेक यृर असाइमेंट भाई यूर्सेल्फ अभी क्या हो रहा है दिख्रों इसमें कितना फायदा होगा तुम सबका समझने कोसिस कर नहां तुम सबका बड़ा फायदा इसमें मान लो की किसी x-coaching में टेस्रीज ले रहा है कोई किसी वाई कोचिंग में टेस्रीज ले रहा है कोई किसी जेड में है कोई किसी टी किताब को कर रहा है कोई किसी पी किताब को कर रहा है अब तुमसे 70, 60, 70, 80% सवाल हो गए, अब तुमसे कुछ 5, 10% सवाल बचे, उसमें हो सकता है, तुम्हारी गलती हो, या हो सकता है, कोई creative सवाल बनाया हो, जैसे 45 या 50 सवाल में से, मैं तुम्हें बताता हूँ, ध्यान से सुनना, 45 से 50 सवाल में से, 95% सवाल copied होता है, चाहे कि किसी को इतना समय नहीं है कि बैठ के नया सवाल create करें, यही होता है, इतना हाँ, सिर्फ 90 से 95% कोपी होता है, 5 से 10% सवाल वो एक दो creative बनाते हैं, सोचते हैं, अब क्या सोचेंगे, concept, अरे जो physics था तो physics न्यूटन साब ने concept बहुत सोच लिया, न्यूटन साब ने concept बहुत सोच लिया, अब concept नहीं, language नया, तो कुछ सवाल होते हैं, 2-4 सवाल, 50 में से 2 सवाल, यह 1 सवाल, यह 3 सवाल, जो नया language होता है, जो नया language होता है, तो तुम मुझे असान तरीका है, Instagram story में वो सवाल tag कर दो, अगर वो सवाल तुम्हारा qualify हुआ, क्रेटी हुआ तो उसको मैं साइमेंट पर दाल दूँगा, और एसाइमेंट में उसका solution दे दूँगा, सब का फायदा, सब का विकास, जो इमानदारी से पढ़ रहा है, सब का फायदा, सब का विकास, अब Y कहीं नहीं जा रहा, X में नहीं जा रहा, लेकिन X का अच्छा सवाल बनाया हो, X और Y को भी मिल गया, समझ गया क्या, फालतो सवाल नहीं, फालतो सवाल दी, कहीं से भी कोई test paper कर रहे हो, कोई module कर रहे हो, किताब कर रहे हो, किसी का भी module कर रहे हो, PW का module, X का module, Y का module, Z का module, उसमें तुम्हें कोई सवाल दिखता है, ऐसा सवाल दिखता है जिसमें कुछ language नहाँ है या कहीं से भी कोई ऐसा सवाल दिखता है चुम्हें तुम्हें लगता है कि यह थोड़ा सा अच्छा language का सवाल बना है तुम्हें उहां पर tag कर दो मैं उस सवाल ले लूँगा उसको assignment में डाल दूँगा assignment में उस सबके पास चला जाएगा और मैं उसका solution देऊंगा पंच में मिलता है पंच का सवाल दे दे इससे क्या होगा सबका फायदा हो जाएगा होना भी चाहिए जो मेहनत करेगा वो आगे बढ़ेगा तो यह परसान होने से कोई फायदा तो है नहीं कि उसका तुम solution डूंटते रहो इधर दो परसान रहो और तुमको एक जगह का मिल रहा है एक्स को एक्स ने कुछ अच्छा सवाल दिया वाई को मिल गया जेट को मिल गए टी ने जेट ने अच्छा सवाल दिया वह एक्स को का एसाइमेंट डंबर वन मैं आपको दूंगा उसमें मैंने उसमें मैंने 50 परसंट सवाल आप ही के रखे हैं तो जिसमें अच्छा कोश्टन वह से टैग किया था उन सब को solution मिल जाएगा 50 परसंट सवाल मैंने आप ही के रखे है अच्छा एडिया है क्योंकि देखो भाई सवाल अगर आप से सी बर्मा का सवाल ले लो कोई तुमसे नहीं होता देदो इधर अगर तुम्हारा क्वालिफाई हुआ तो हम उसको एसाइमेंट में इंक्लूड कर देंगे भाई चीजे चेंज होती जाती है ना तो हमें रिजिट नहीं होना चाहिए किसी को लेकिन नही करते हैं कोपी करते हैं पूरा का पूरा कोई दिक्क्यत नहीं हो जाया है लगिन करते हैं तो इतना तो कहीं सकते हैं बाई मुझे दिक्कत नहीं है इभी मैं कह रहा हूं पढ़ाने दो बहुत मिनेंट से बनाए हैं चीजों को सिक्वेंस में सजाया सबसे पहले physics हो, chemistry हो, biology ह कोई भी subject हो, सबसे बड़ा चीज होता है sequencing, आज भी देखो के x शुरू किया, y पर कूद गए, फिर x पर आ गए, फिर z किया, फिर y किया, फिर x पर आ गए, फिर t पर आया, फिर y पर आया, अभे भाई साहब, subject वैसे ही मुस्किल है, अगर तुम ऐसे कूदा-कूदी करोग तो बच्चों को ऐसी समझनी आएगा, तो सबसे बड़ी बात जो है न वो होता है sequencing, वो होता है sequencing, कि sequence में चीजों को सजा के रख दो, और sequence में जो चीजों को सजा के रख दिया, वो हमने यहाँ पर अपने PPT में बनाया, खुले आम वो PPT बाटा जा रहा है, बाटा जा रहा बाटा है, लगधर लो तुम इसी से पढ़ा लो, पढ़ा लो कोई बात नहीं, पढ़ा लो क्या हो गया, पढ़ा लो, कई पढ़ा लो कि पढ़ा होगे, चार बच्चे सीखेंगे इसाही, कोई दिक्कत नहीं है, सारे वही sequence, वहीं सवाल, वहीं चीजे, साराब्बे नहीं सब्सक्राइब ते हैं धने सब्सक्राइब तरम सब्सक्राइब कर ता लिए लिए। कोई दिक्कत निए कर लो ऐसी बात बताऊंगा ना कि तुम्हें नफरत हो जाएगा कि सर ऐसा भी होता हाँ रहीन कोई बात नहीं कि सीधा सीधा पीपीट उठा के देदेते कि इससे लो और इसी से पढ़ा लो इस पीपीटी को फॉलो कर लो पूरा कोई बात नहीं फिर से बाप इक है कर दो जास suli दिख कर रहा व गलत लिख रहा हो जासे हम जैसे तुम सहनम और शहनम दोनों हम तुम सोनम सोनम गलत कर रहा हो। गलत नम लिख रहा ओ सही नम पे आज़ाओ accept करने में दिक्कत होगे लेकिन सही नाम प्याज़ो आओ block of mass m moving with velocity v naught block of mass m moving with velocity v naught on a smooth horizontal surface hit the spring of constant k hit the spring of spring constant k and so on then maximum compression in the spring maximum compression in the spring हम सनम तुम सनम हम दोनो सनम सनम अब सही नाम प्याए हो system में की चीज़ चलता है system है system अब सही नाम प्याए हो कुछ कुछ कोई बात नहीं आओ आओ